आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास एट का साइंस चैप्टर जिसका नाम है sound. sound होती क्या है? वो चीज़ जो हम सुनते हैं या हमें सुनाई देती है उसे sound बोलते हैं। नेक्स्ट है sound प्रोड्यूस कैसे होती है? Sound is produce by a vibrating body. Vibrating body से ही sound प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ पर वाइब्रेटिंग बॉडी क्या है? ऐसा ऑब्जेक्ट जिससे sound प्रोड्यूस होती है, उस ऑब्जेक्ट को बोलते हैं वाइब्रेटिंग बॉडी। फॉर एग्जाम्पल एक प्लेट ली, प्लेट के ऊपर जब एक छड़ी से मारा, यानी कि जब एक स्टिक से मारा तो उस प्लेट में वाइब्रेशंस हुई, उन वाइब्रेशन की वजह से हमें sound सुनाई दी। देखो कुछ ऑब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनको टच करने पर हम वाइब्रेशंस को फील कर सकते हैं। जब प्लेट में से sound आनी बंद हो जाए तो आप प्लेट को टच करके देखो तो उस प्लेट में से आपको वाइब्रेशन फील होंगी। नेक्स्ट है वाइब्रेशंस होती क्या है? देखो किसी भी ऑब्जेक्ट की बैक एंड फोर्थ मोशन को ही उस ऑब्जेक्ट की वाइब्रेशंस बोलते हैं, ठीक है। देखो जब ऑब्जेक्ट वाइब्रेट होता है तब तो sound प्रोड्यूस होती है, लेकिन जब कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट नहीं होता है तब कोई sound प्रोड्यूस नहीं होती है। देखो अभी हमने पढ़ा कि प्लेट को टच करने पे हमें वाइब्रेशंस फील होती हैं, लेकिन कुछ केसेस में क्या होता है कि हम वाइब्रेशन को ईजिली देख सकते हैं। For example guitar and violin की जो स्ट्रिंग्स है ना, उनमें हम वाइब्रेशन को ईजिली देख सकते हैं, ठीक है। वाइब्रेशन को हम इजीली इसलिए देख सकते हैं क्योंकि वाइब्रेशंस का एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है गिटार एंड वायलिन की स्ट्रिंग्स में, ठीक है। लेकिन कुछ ऑब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनमें से sound तो प्रोड्यूस होती है लेकिन हम वाइब्रेशन को नहीं देख सकते हैं। वो इसलिए क्योंकि उन ऑब्जेक्ट्स में जो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हुई उनका एम्पलीट्यूड स्मॉल होता है। नेक्स्ट है sound प्रोड्यूस बाय ह्यूमंस। देखो ह्यूमंस बोलते हैं, sound प्रोड्यूस करते हैं, वो क्यों प्रोड्यूस करते हैं, कहाँ से प्रोड्यूस होती है? वो sound प्रोड्यूस होती है वॉइस बॉक्स से। वॉइस बॉक्स को बोलते हैं लैरिंग्स। जो लैरिंग्स है वो ह्यूमन के नेक में प्रेजेंट होता है। आप फील कर सकते हो कि आपके गले के सामने की तरफ एक स्मॉल सी स्ट्रक्चर आपको दिखाई देती है, हड्डी सी, उसे ही बोलते हैं वॉइस बॉक्स या फिर लैरिंग्स। देखो ह्यूमन में जो sound प्रोड्यूस होती है वो वॉइस बॉक्स के थ्रू होती है। वॉइस बॉक्स में टू वोकल कॉर्ड्स होते हैं, ये जब स्ट्रेच होते हैं तब sound प्रोड्यूस होती है, ठीक है। अब ये जो टू वोकल कॉर्ड्स हैं ये इस तरह से अरेंज होते हैं लैरिंग्स में कि एक नैरो स्लिट बनी होती है। ये देखो एक नैरो पासेस बनी हुई है जिसमें से एयर पास करती है और sound प्रोड्यूस होती है। होता क्या है, जो लंग्स है, लंग्स से एयर इस स्लिट के थ्रू पास होती है और वोकल कॉर्ड वाइब्रेट होता है और वाइब्रेशन की वजह से sound प्रोड्यूस होती है। देखो आपने देखा है कि जो आ, मेल होते हैं उनकी आवाज़ भारी होती है, वो इसलिए होता है क्योंकि वोकल कॉर्ड का साइज यानी कि जो वॉइस बॉक्स है उसका साइज मेल में 20 एम एम लॉन्ग होता है, जबकि वोकल कॉर्ड का साइज फीमेल में 15 एम एम लॉन्ग होता है। इसी वजह से मेल की वॉइस भारी होती है एंड फीमेल की वॉइस सॉफ्ट होती है। देखो अभी तक हमने पढ़ा कि जब कोई ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है तो उस ऑब्जेक्ट में से sound प्रोड्यूस होती है, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि भाई जो sound है हमें एक जगह से दूसरी जगह पे कैसे सुनाई देती है। इस जगह पे sound प्रोड्यूस हो रही है तो हमें दूसरी जगह पे कैसे सुनाई देती है।
देखो, sound को ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम की ज़रूरत होती है और वो मीडियम है एयर। हमारे चारों तरफ हमारे सराउंडिंग में एयर प्रेजेंट होती है। इसको हम एक एक्सपेरिमेंट से देखेंगे। देखो, एक वेसल लिया, उसको एयर से कम्प्लीटली फिल कर दिया। इसका मतलब क्या है कि एयर है उस वेसल में तो sound प्रोड्यूस होगी, लेकिन जब उस वेसल में से एयर को कम्प्लीटली रिमूव कर दिया तब उस वेसल में क्या रह गया, सिर्फ वैक्यूम, ठीक है, और कोई sound प्रोड्यूस नहीं हुई, क्योंकि sound को ट्रैवल करने के लिए क्या चाहिए होता है, एयर, और इस वेसल में क्या है, एयर नहीं है, ठीक है। जिस जगह पर एयर नहीं होती उस जगह को बोलते हैं वैक्यूम, एंड वैक्यूम में sound ट्रैवल नहीं करती। नेक्स्ट है, देखो हमें अपने कानों से आवाज़ सुनाई देती है। हमें अपने कानों से आवाज़ कैसे सुनाई देती है, अब हम वो पढ़ेंगे। ये जो डायग्राम है ये हमारे इंटरनल ईयर की स्ट्रक्चर है। अंदर से हमारा जो ईयर है वो ऐसा दिखाई देता है। ये है आउटर ईयर, उसके बाद आती है ईयर कैनाल, उसके बाद है ईयर ड्रम। ईयर ड्रम आपने सुना होगा कि आपने ये सुना होगा कि आपकी मदर आपको ये बोलती है कि अपने कान में कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट मत डालो जिसकी वजह से आपका कान का पर्दा फट जाएगा और आपको सुनाई नहीं देगा, ठीक है। तो जो कान का पर्दा होता है ना उसे ईयर ड्रम ही बोलते हैं। इस ईयर ड्रम के बाद का जो पार्ट है ईयर का उसे बोलते हैं इनर ईयर, ठीक है। अब हमें आवाज़ सुनाई कैसे देती है, ये देखो, जो आउटर ईयर है उसकी स्ट्रक्चर फनल लाइक होती है। अब देखो, जब किसी भी ऑब्जेक्ट से sound प्रोड्यूस हुई तो वो जो sound वाइब्रेशंस हैं, ठीक है, जो वो sound वाइब्रेशन है वो हमारे आउटर ईयर में जाएंगी। ये है आउटर ईयर, इसमें जाएंगी, आउटर ईयर से जाएंगी ईयर कैनाल में, ठीक है। जो sound वाइब्रेशन है वो अब वाइब्रेट करेंगी इस ईयर ड्रम को। देखो जो ये ईयर ड्रम है वो थिन स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। तो जो वो sound वाइब्रेशन थी उन्होंने ईयर ड्रम को वाइब्रेट किया, वो वाइब्रेशंस जाएंगी इनर ईयर में। अब इनर ईयर से वाइब्रेशन सिग्नल्स के थ्रू ब्रेन में जाएंगी, तभी हमें आवाज़ सुनाई देती है। देखने में ये प्रोसेस बहुत लंबी दिखाई दे रही है, लेकिन जो ये प्रोसेस है, पूरी प्रोसेस है, वो माइक्रो सेकेंड्स में होती है, तभी हमें sound सुनाई देती है। नेक्स्ट है ऑसिलेटरी मोशन क्या होता है। देखो, किसी ऑब्जेक्ट में टू एंड फ्रो या बैक एंड फोर्थ मोशन होता है, उस मोशन को बोलते हैं वाइब्रेशन, ठीक है। इसी मोशन को ही ऑसिलेटरी मोशन बोलते हैं। नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, देखो एक सेकेंड में जितने नंबर ऑफ ऑसिलेशंस होते हैं उन्हें ही बोलते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, ठीक है। फ्रीक्वेंसी को एक यूनिट से एक्सप्रेस करते हैं, उस यूनिट का नाम है हर्ट्ज। इसको एक सिंबल से डिनोट किया जाता है, वो सिंबल है एच जेड, ठीक है। उसके बाद है जो एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी है वो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं sound की, ठीक है। Sound की दो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज हैं जिनका नाम है एम्पलीट्यूड एंड फ्रीक्वेंसी। अभी इन्हें हम आगे भी पढ़ेंगे।
देखो, अब उसके बाद कोई भी जो sound प्रोड्यूस हो रही है वो कितनी लाउड है, कितनी तेज है, उसको भी एक्सप्रेस किया जाता है एक यूनिट से। उस यूनिट का नाम है डेसिबल, ठीक है, जिसका सिंबल है D B, small D and capital B. देखो, जो हमारे ईयर्स है वो 80 डेसिबल की sound इजीली सुन लेते हैं, ठीक है, लेकिन उसके बाद जो 80 डेसिबल से ऊपर की sound होती है उसे नॉइज़ बोलते हैं और वो हमारे ईयर्स के लिए काफ़ी पेनफुल होती है, ठीक है। जो sound की लाउडनेस है वो डिपेंड करती है उसके एम्पलीट्यूड पे, ठीक है। अगर हम sound की बात कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि sound वाइब्रेशन की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि वाइब्रेशन से ही sound प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। अगर sound वाइब्रेशंस का एम्पलीट्यूड लार्ज है तो जो sound प्रोड्यूस होगी वो काफ़ी लाउड प्रोड्यूस होगी, ठीक है। अगर sound वाइब्रेशन का एम्पलीट्यूड स्मॉल है तो जो sound प्रोड्यूस होगी वो धीरे प्रोड्यूस होगी। उसके बाद है कि sound की श्रिलनेस और पीच को डिटरमाइन sound की फ्रिक्वेंसी से किया जा सकता है, ठीक है। अगर वाइब्रेशंस की फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी तो जो sound प्रोड्यूस होगी वो श्रिल होगी और उस sound की पीच ज़्यादा होगी, ठीक है। अगर sound वाइब्रेशंस की फ्रिक्वेंसी लोअर होगी तो जो sound है उसकी पीच भी लोअर होगी। नेक्स्ट है ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड्स, मतलब कौन सी sound हमें सुनाई देती है, कौन सी साउंड्स हमें सुनाई नहीं देती है। वो साउंड्स जिनकी फ्रिक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम की होती है वो साउंड्स ह्यूमंस को नहीं सुनाई देती है, ठीक है, वो ह्यूमन को ऑडिबल नहीं होती है। जो ह्यूमन ईयर की रेंज है वो है कि वो 20 हर्ट्ज से लेके बीस हज़ार हर्ट्ज तक की sound फ्रिक्वेंसीज को सुन सकते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ एनिमल्स होते हैं जिनके में कैपेबिलिटी होती है कि वो बीस हज़ार हर्ट्ज से भी ज़्यादा की sound फ्रिक्वेंसीज को सुन सकते हैं। फॉर एग्जांपल डॉग, डॉग में ये कैपेबिलिटी होती है कि ये बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा की भी sound फ्रिक्वेंसीज को सुन सकते हैं, ठीक है। कुछ मेडिकल इक्विपमेंट होते हैं जैसे अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट है, ये इसका यूज़ किया जाता है मेडिकल प्रॉब्लम्स को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। इसकी जो sound फ्रिक्वेंसी है वो है बीस हज़ार हर्ट्ज से भी ज़्यादा की। नेक्स्ट है नॉइज़ एंड म्यूजिक। फर्स्ट हम पढ़ेंगे नॉइज़ क्या होता है। देखो, कोई भी अनप्लेजेंट sound जो हमें अच्छी नहीं लगती उसे नॉइज़ बोलते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल कहीं पर अगर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा होता है उस टाइम जो sound आती है वो हमें अच्छा नहीं लगता तो वो क्या है, नॉइज़ है, ठीक है। जो बस कार होती हैं इनके जब हॉर्न्स बजते हैं तो वो भी क्या है, नॉइज़ ही है, ठीक है। On the other hand music क्या होता है, कोई भी प्लेजेंट साउंड्स जो इंस्ट्रूमेंट से निकल रही होती है उन्हें बोलते हैं हम म्यूजिक, ठीक है। उसके बाद है नॉइज़ पोल्यूशन क्या होता है। देखो, जब excessive and unwanted sound environment में होती है तो उसे बोलते हैं noise pollution. For example sounds of vehicles, loud speakers या घर पर भी अगर आप टीवी को ज़्यादा वॉल्यूम में चला लेते हो तो वो भी नॉइज़ पोल्यूशन ही है। नेक्स्ट है what are the harms of noise pollution. Lack of sleep, ठीक है, आराम से सो नहीं पाते हो नॉइज़ की वजह से। सेकेंडली हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम हो जाती है, मतलब हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो जाती है, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम हो जाती है and many मोर हेल्थ डिसऑर्डर हो जाते हैं। साथ के साथ अगर कोई स्पेशल चाइल्ड है मतलब किसी में कोई डिसेबिलिटी होती है, जैसे जो ऑटिस्टिक बच्चे होते हैं, उनको ज़्यादा sound से प्रॉब्लम होती है।